नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 9 sparsh भाग 1 का पाठ कीचड़ का काव्य पढ़ाने जा रही हूँ। इसका मैं फुल एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ और इससे पहले मैं Class 9, Class 10 और क्लास 8 का भी लगभग सारा वीडियो बना चुकी हूँ। Class 9 और Class 10 sparsh Kritika Sanchayan Kshitij का लगभग सारा चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ और उसका मैं क्वेश्चन आंसर भी बनाई हूँ, summary भी बनाई हूँ। उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं या आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और अभी मैं kichad ka kavya, जिनका लेखक काका कालेलकर जी हैं, तो मैं इसका फुल एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ। तो इस पाठ में कवि क्या कहना चाहते हैं, कवि इस पाठ के माध्यम से बताना चाह रहे हैं कि आज तक के जितने भी लेखक या कवि हुए हैं उन्होंने बहुत सारे टॉपिक जो होता है उस पर तो काव्य लिखे हैं, कहानी कविता लिखे हैं, लेकिन कीचड़ पर किसी ने आज तक कोई भी कविता नहीं लिखे हैं। तो लेखक बता रहे हैं कि दुनिया में जितने भी चीज़ होते हैं तो हर चीज़ की अपनी अपनी उपयोगिता है, कुछ ना कुछ उसका महत्व होता है संसार में, इसीलिए किसी को भी जो है हीन भावना से नहीं देखना चाहिए। तो इस पाठ के माध्यम से लेखक क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं, तो अभी मैं पढ़ाने जा रही हूँ। लेखक बता रहे हैं कि आज सुबह पूर्व में कुछ खास आकर्षक नहीं था। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि पूर्व दिशा में जब सूर्य सूर्योदय होता है तो क्या होता है, सूर्योदय के बाद लालिमा छा जाती है और उस समय जब सूर्य उदय होता है उस समय का बहुत ही सुंदर जो है दृश्य उपस्थित होता है। लेकिन यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि आज सुबह पूर्व में कुछ आकर्षक नहीं था क्योंकि रंग की सारी शोभा उत्तर में जमी थी। मतलब आज उत्तर दिशा में सूरज जो है ऐसा लगता था कि रिफ्लेक्ट होकर सूरज की रोशनी जो है उत्तर दिशा में दिखाई दे रही थी, लालिमा छाई हुई थी और उस दिशा में तो लाल रंग ने आज कमाल ही कर दिया था। ऐसा लग रहा था कि लाल रंग जो है उत्तर दिशा में बहुत ही सुंदर दिख रहा था और परंतु बहुत ही थोड़े समय के लिए, मतलब कुछ ही समय के लिए था। स्वयं पूर्व दिशा ही जहाँ पूरी रंगी ना हो वहाँ उत्तर दिशा कर करके भी कितने नखरे कर सकती है। यहाँ पर लेखक यह बताने का कोशिश कर रहे हैं कि पूर्व दिशा में ही जब रंगीनी नहीं हो तो उत्तर दिशा में कितना देर रंगीनी टिक सकता है। देखते देखते वहाँ के बादल श्वेत पोनी जैसे हो गए। मतलब थोड़ी ही देर के बाद क्या हुआ, जो बादल जो है पूरा सफ़ेद रुई के जैसा हो गया। श्वेत पोनी का मतलब सफ़ेद, पुनि मतलब रुई, तो श्वेत सफ़ेद रुई के जैसे हो गए। और यथाक्रम दिन का आरंभ हो गया, मतलब दिन का जो है शुरुआत हो गया। अब आगे लेखक क्या बता रहे हैं कि लेखक बता रहे हैं कि हम आकाश का वर्णन करते हैं, पृथ्वी का वर्णन करते हैं, जलाशयों का वर्णन करते हैं, पर कीचड़ का वर्णन कभी किसी ने नहीं किया है। अब लेखक यहाँ पर कह रहे हैं कि हम या लोग कोई भी जो कवि लेखक हैं उन्होंने पृथ्वी का वर्णन किया है कि पृथ्वी कितना सुंदर है, पृथ्वी का जो है हरियाली, पेड़ पौधे, इसका वर्णन किए हैं, जलाशय, तालाब, समुद्र जो होता है, झरना, इस सब का बहुत ही सुंदर वर्णन किए हैं, पर कीचड़ का किसी ने वर्णन नहीं किया है। तो क्यों नहीं किया है? कीचड़ में पैर डालना कोई पसंद नहीं करता है। आ, कह रहे हैं लेखक कि कीचड़ में पैर डालना किसी को पसंद नहीं है, कीचड़ से शरीर गंदा हो जाता है। अगर हम लोग कहीं चलते रहते हैं, रास्ते में भी अगर हम लोगों के ऊपर कीचड़ जो है पड़ जाता है तो क्या होता है, शरीर कपड़े गंदे हो जाते हैं, कपड़े मैले हो जाते हैं। अपने शरीर पर कीचड़ उड़े यह किसी को भी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए कीचड़ के लिए किसी को सहानुभूति नहीं है। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि कीचड़ को लोग जो है हीन दृष्टि से देखता है, कीचड़ के प्रति लोग की जो भावना है अच्छी नहीं होती है, क्योंकि अगर कीचड़ शरीर पर पड़ जाता है, कपड़े पर भी पड़ जाता है तो दाग धब्बा हो जाता है और किसी को पसंद नहीं आता है। और यह सब यथार्थ है, मतलब यह जो है सत्य है। किंतु तटस्थता से सोचें, मतलब शांत मन से सोचें तो हम देखेंगे कि कीचड़ में कुछ कम सौंदर्य नहीं है। यहाँ पर लेखक बताने का कोशिश कर रहे हैं कि अगर हम गहराई से किसी बात को सोचेंगे तो कीचड़ में भी बहुत सौंदर्य है। और क्या सौंदर्य है, आगे लेखक बता रहे हैं कि पहले तो यह कीचड़ का रंग बहुत सुंदर है। कीचड़ का रंग जो है बहुत ही सुंदर होता है। पुस्तकों के गत्तों पर जब कोई भी बच्चे या बड़े जब पुस्तक पर गत्ते लगाते हैं, जिल्द लगाते हैं, तो ब्राउन कलर का कीचड़ का रंग ही लोग पसंद करते हैं। घर के दीवारों पर अथवा शरीर पर कीमती कपड़ों के लिए हम सब कीचड़ के जैसे रंग पसंद करते हैं। बोल रहे हैं कि घर के दीवार में भी कीचड़ का रंग लोग को बहुत पसंद है। दीवार पर खासकर जो है, अभी तो सीमेंट लोग, सीमेंट का युग हो गया है, लोग प्लास्टर करते हैं घर में, लेकिन पहले क्या था, जब प्लास्टर नहीं हो पाता था उस समय जो है गरीब लोग के घर में अक्सर अभी भी गांव में कीचड़ से ही घर की लिपाई पोताई होती है। तो बोल रहे हैं कि दीवारों पर या शरीर पर के कीमती कपड़ों के लिए हम सब कीचड़ के रंग पसंद करते हैं। अधिकतर लोग कीचड़ का कलर ही बहुत ही पसंद करता है। कलाभिज्ञ लोगों को भट्ठी में पकाए हुए मिट्टी के बर्तनों के लिए यही रंग पसंद है। कलाभिज्ञ मतलब कला को जानने वाले जो कलाकार होते हैं उन लोगों को भट्टी में पकाए हुए मिट्टी के बर्तनों के लिए यही रंग बहुत पसंद है। जब मिट्टी का बर्तन पक जाता है तो कीचड़ के कलर का हो जाता है, यानी ब्राउन हो जाता है, तो यह ब्राउन कलर सबको बहुत ही पसंद आता है। फोटो लेते समय भी यदि उसमें कीचड़ का एक आध ठीकरे का रंग आ जाए तो उसे वार्म टोन कहकर विज्ञ लोग खुश खुश हो जाते हैं। मतलब क्या होता है, जब फोटो लेते समय जो है कीचड़ का रंग उसमें आ जाता है तो बहुत ही लोग पसंद करते हैं कि बहुत ही अच्छा कलर आया है। पर लोग कीचड़ का नाम लेते ही सब बिगड़ जाता है। पर लेखक यहाँ कह रहे हैं कि लोग फिर कीचड़ से इतना नफरत क्यों करते हैं। नदी के किनारे जब कीचड़ सूख कर उसके टुकड़े हो जाते हैं तब वे कितने सुंदर दिखते हैं। आगे लेखक कह रहे हैं कि जब हम लोग नदी के किनारे जाते हैं तो क्या होता है, नदी के किनारे जो है थोड़ा थोड़ा दूर तो पानी रहता है, लेकिन आसपास जो है साइड में किनारे सब में क्या होता है, कीचड़ जमा हो जाता है और जब वह सूख जाता है तो बहुत ही सुंदर दिखता है। ज़्यादा गर्मी से जब उन्हीं टुकड़ों की दरारें पड़ जाती है तो वे टेढ़े हो जाते हैं और तब सुखाए हुए खोपरे जैसे दिखने लगते हैं। यहाँ पर बता रहे हैं लेखक कि क्या होता है, बहुत ही गर्मी का समय जब होता है, जब यह कीचड़ सूख जाता है तो वह टेढ़े मेढ़े हो जाता है और कैसा लगता है, नारियल के खोपरे के सुखाए हुए खोपरे जैसे दिखता है। मतलब लगता है कि नारियल का जो को नारियल को लोग खोपरे बोलते हैं तो उस तरह का हो जाता है। नदी किनारे मीलों तक जब समतल और चिकना कीचड़ एक सा फैला होता है तो वह दृश्य कुछ कम खूबसूरत नहीं होता है। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि नदी के किनारे काफ़ी दूरों तक क्या होता है, मीलों तक, मतलब समतल जहाँ पर ज़मीन है, चिकना कीचड़ एक सा मतलब फैला रहता है। ऐसा लगता है कि वहाँ प्लास्टर कर दिया गया है और बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। इस कीचड़ का पृष्ठ भाग कुछ सूख जाने पर उस पर बगुले और अन्य छोटे बड़े पक्षी चलते हैं। बोल रहे हैं कि इस कीचड़ का नीचे का भाग मतलब पृष्ठ का भाग जो है कुछ सूख जाने पर क्या होता है, उस पर बगुले जो हैं वो चलते हैं और छोटे बड़े पक्षी भी उस पर चलते हैं जब कीचड़ पर। तब तीन नाखून आगे और अंगूठा पीछे ऐसे अनेक पद चिन्ह मध्य एशिया के रास्ते की तरह दूर दूर तक अंकित देख इसी रास्ते अपना कारवां ले जाने की इच्छा हमें भी होती है। बोल रहे हैं कि क्या होता है, जब कीचड़ का नीचे वाला भाग जो है जब सूख जाता है तो उस पर छोटे बड़े पक्षी और बगुले यह सब जो चलते हैं तो उसका क्या होता है, बगुले का तीन नाखून आगे होता है और अंगूठा उसका एक पीछे होता है और वह जो चलता है उसका पैर का चिन्ह जो उस कीचड़ पर हो दिखने लगता है तो वह बहुत ही सुंदर लगता है और लगता है कि हमें भी, मतलब लेखक कह रहे हैं कि हम लोगों को भी, या जब हम देखते हैं तो हमें भी होता है कि इसी तरह हम भी काश उस पर चलते, और वह बहुत ही सुंदर लगने लगता है। फिर जब कीचड़ ज़्यादा सूख कर ज़मीन ठोस हो जाए तब गाय, बैल, पारे, भैंस, भेड़, बकरे इत्यादि के पद चिन्ह उस पर अंकित होते हैं। और लेखक यहाँ बता रहे हैं कि क्या होता है, जब कीचड़ बहुत ज़्यादा सूख जाता है और सूख करके ठोस हो जाता है तो उस पर क्या होता है, ठोस होने के बाद उस पर गाय, बैल, पाड़े, पाड़े किसको बोलते हैं, जो भैंस का मेल बच्चा होता है उसको पाड़े बोलते हैं, भैंस, बकरे इत्यादि के पद चिन्ह पर अंकित होते हैं। तो क्या होता है, जब कीचड़ ठोस नहीं होता है तो उस पर बड़े जानवर भी नहीं चल पाते हैं, क्योंकि उसको उसमें धंसने का डर होता है कि कहीं उसमें धंस न जाए। तो इसलिए जब ठोस हो जाता है तो उस पर गाय, बैल, पाड़े, भैंस, भेड़, बकरे सब चलते हैं तो उसके भी पैर के निशान जो है उस पर अंकित हो जाते हैं और उसकी शोभा बहुत ही सुंदर लगती है, मतलब सुंदर लगने लगते हैं। और फिर जब दो मदमस्त पारे अपने सींगों से कीचड़ को रौंद कर आपस में लड़ते हैं तो नदी किनारे अंकित पद चिन्ह और सींगों के चिन्हों से मानो महिषाकुल के भारतीय युद्ध का पूरा इतिहास ही इस कर्दम लेख में लिखा हो ऐसा भास होता है। और यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि जब दो मदमस्त पारे, पारे मतलब भैंस का जो आ, मेल बच्चे होते हैं, वे लोग क्या होता है आपस में सींग से लड़ाई करते हैं और लड़ाई करने के बाद क्या होता है, वहाँ पर जो है चिन्ह ऐसा दिखता है कि लगता है कि बहुत बड़ा बड़ा युद्ध यहाँ पर हुआ है और ऐसा दृश्य वहाँ उपस्थित हो जाता है। और लेखक यहाँ कह रहे हैं कि महिषाकुल के भारतीय युद्ध, महिषाकुल का जो भारतीय युद्ध हुआ था उसका इतिहास <coughs> उसमें ऐसा लगता है कि इतिहास का पता चलता है कि इस तरह से वहाँ युद्ध हुआ था। मतलब जब युद्ध होता है तो क्या होता है, ज़मीन किस तरह से इधर उधर पैर से उसका निशान बन जाता है, तो इस तरह का दृश्य उस कीचड़ पर भी हो जाता है। इसलिए लेखक यहाँ कहने का कोशिश किए हैं। आगे लेखक बता रहे हैं कि कीचड़ देखना हो तो गंगा के किनारे या सिंधु के किनारे, आ, मतलब लेखक यहाँ कह रहे हैं कि अगर आपको कीचड़ देखना है, कीचड़ किसको कहते हैं, कीचड़ सबसे पहले हम लोगों को कीचड़ जानने जानेंगे। कीचड़ क्या होता है, तालाब में पानी में जो है बहुत सारे धूल मिट्टी जो है जमा हो जाते हैं और उसमें कुछ ऐसे मिट्टी होते हैं जो जल्द सूखते नहीं हैं, तो वो कीचड़ जैसा बन जाता है, मतलब उसी को हम लोग कीचड़ कहते हैं। वो हाथ पैर में भी लग जाता है और पैर भी उसमें धंस जाता है। तो लेखक कह रहे हैं कि अगर आप लोगों को कीचड़ देखना हो तो कहाँ जाकर देखिए, सिंधु के किनारे, सिंधु नदी है उसके किनारे जाकर देखिए, क्योंकि पानी में तो कीचड़ नहीं होता है, पाँच पानी के बाहर कीचड़ होता है। तो कहते हैं सिंधु नदी में आप लोग जाकर देखिए और इतने से भी तृप्ति ना हो, मतलब इससे भी आपको अगर संतुष्टि नहीं हो तो आप सीधे खंबात, खंबात की खाड़ी, मतलब एक जगह का नाम है, लेखक बोलते हैं कि वहाँ पहुँचना चाहिए। वहाँ मही नदी के मुख से आगे जहाँ तक नज़र पहुँचे वहाँ तक सर्वत्र सनातन कीचड़ ही देखने को मिलेगा। और लेखक कह रहे हैं कि जब मही नदी के मुख के आगे पहुँचिएगा तो वहाँ पर ऐसा कीचड़ है कि लगता है सनातन मतलब प्राचीन काल से, बहुत ही पुराने समय से वहाँ कीचड़ ही कीचड़ भरा हुआ है और वह कीचड़ सूखने का नाम भी नहीं ले रहा है। इस कीचड़ में क्या हाथी डूब जाएंगे ऐसा कहना न शोभा दे। कह रहे हैं कि उसमें, उस कीचड़ में इतना अधिक कीचड़ है कि वहाँ हाथी ही नहीं डूब सकता है, बल्कि क्या है, पहाड़ के पहाड़ उसमें लुप्त हो जाएंगे, ऐसा कहना चाहिए। मतलब लुप्त हो जाना माना खो जाना। तो मही नदी के मुख के आगे बता रहे हैं, किनारे, मही नदी के किनारे इतना ज़्यादा कीचड़ है कि उसमें हाथी ही नहीं डूब सकता है। मतलब कीचड़ में पैर रखने से सीधे ज़मीन के नीचे लोग धरातल में पहुंच जाता है, फिर ऊपर कोई उठ नहीं पाता है। और कितने ऐसे जान भी गए हैं जो है जहाँ पर कोसी नदी होती है और बहुत सारी ऐसी नदी है जिसके किनारे अगर कीचड़ ऐसा ऐसा बड़ा बड़ा कीचड़ होता है जिसमें एक बार अगर पैर चला गया तो फिर ज़मीन के अंदर ही लोग धंस कर मर जाता है, ऊपर नहीं निकल पाता है। और जो लोग उसमें बचाने के लिए जाता है वह भी उसी कीचड़ में चला जाता है। तो कीचड़ इस तरह का होता है। तो यहाँ लेखक कहने का कोशिश कर रहे हैं कि मही नदी के किनारे जो कीचड़ है उसमें हाथी ही नहीं डूब सकता है। उस कीचड़ में ये होता है कि कीचड़ में पैर रखते ही लोग सीधे ज़मीन के नीचे पहुंच जाता है और कोई उसमें से ऊपर नहीं उठ सकता है। अगर कोई ऊपर उठाने के लिए कोशिश भी करे तो जो जाएगा वही उसमें डूब कर मर जाएगा। तो उसी तरह कह रहे हैं कि मही नदी के किनारे ऐसा बड़ा कीचड़ है कि उसमें हाथी ही नहीं, बड़ा बड़ा पहाड़ भी उसमें डूब सकता है, ऐसा कीचड़ वहाँ पर है। आगे लेखक कह रहे हैं कि हमारा अन्न कीचड़ में से ही पैदा होता है। लेखक कह रहे हैं कि हम लोग यह नहीं जानते हैं, कीचड़ से तो हम लोग नफरत करते हैं, पर गहराई से अगर हम सोचेंगे तो हम जो अन्न खाते हैं, चावल खाते हैं, धान धान की फसल जो होती है खासकर कीचड़ में ही होती है। वैसे तो गेहूँ मक्के मक्का जो होता है उसमें इतना कीचड़ नहीं कीचड़ की ज़रूरत नहीं होती है, थोड़ा भी पानी उसमें ज़मीन के नीचे हो जाए तो उसमें खेती हो जाती है। लेकिन धान की जो पैदावार होती है वह कीचड़ में ही होता है, घुटना तक कीचड़ में धान की रोपाई होती है। और आप लोग सर्च करके यूट्यूब पे भी सर्च करके देख सकते हैं कि धान की रोपाई किस तरह होती है। और गांव इलाके में जो बच्चे रहे होंगे उनको पता होगा कि जब धान की रोपाई होती है तो घुटने भर पानी में कीचड़, पहले कीचड़ जैसा पानी को बनाया जाता है और उसमें जो है धान के एक एक प्लांट को उसमें लगाया जाता है। तो यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि हम लोग कीचड़ से तो नफरत करते हैं, लेकिन हमारा अन्न जो हमें पेट, हमको पेट भरता है, जिस धान से हम चावल खाते हैं तो वह चावल कीचड़ से ही पैदा होता है। तो इसीलिए हम लोगों को इतना भी कीचड़ से भी नफरत नहीं करना चाहिए। हाँ, हमको उसकी जो है उसके बारे में भी सोचना चाहिए कि कीचड़ हम लोगों के लिए कितना उपयोग भी उपयोगी भी होता है। इसका जागृत भान यदि हर मनुष्य को होता तो वह कभी कीचड़ को तिरस्कार नहीं करता। मतलब जागृत भान मतलब जानकारी होता, ज्ञान होता। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि अगर कीचड़ के बारे में लोग को यह जानकारी होता कि धान की जो फसल होती है वह कीचड़ से होती है, तो लोग आज कीचड़ से इतना नफरत नहीं करते। मतलब यहाँ लेखक कहने का कोशिश यह कर रहे हैं कि लोगों को हर चीज़ के बारे में गहराई में जाना चाहिए कि <clears throat> भगवान जो भी चीज़ पृथ्वी पर बनाए हैं उस चीज़ का कुछ न कुछ तो उपयोगिता है ही, और उसकी भी उपयोगिता है। मतलब कीचड़ की कितनी उपयोगिता है और कीचड़ से धान की पैदावार होती है, इसीलिए हमें उस उससे नफरत नहीं करना चाहिए। और आगे लेखक बोल रहे हैं कि एक शब्द घृणास्पद लगता है, जबकि लेखक कह रहे हैं कि पंक शब्द घृणास्पद लगता है। एक अजीब बात देखिए, अब लेखक यहाँ कह रहे हैं कि एक अजीब सी बात है। क्या बात है? पंक, पंक मतलब क्या होता है? कीचड़। कीचड़ शब्द सुनते ही लोग नफरत करते हैं, घृणा करते हैं, जबकि पंकज शब्द सुनते ही कवि लोग डोलने गाने लगते हैं। अब क्या होता है, पंक, पंक में ही पंकज जो है उसमें ज लगा देते हैं तो क्या हो जाता है, पंक में अगर हम ज लगा दें तो पंकज हो जाएगा। तो लेखक यही कह रहे हैं कि पंक में ही पंकज, पंकज कमल को बोलते हैं, तो कीचड़ में ही कमल खिलता है, कीचड़ में ही कमल खिलता है। यह तो हम लोग नहीं अक्सर जानते हैं, लेकिन क्या होता है, पंख सुनते ही, मतलब पंख का नाम सुनते ही लोग पंख से घृणा करने लगते हैं, जबकि पंकज का नाम सुन सुनते ही जो है कवि और या लेखक लोग क्या होते हैं, कवि लोग डोलने लगते हैं, मतलब काफ़ी खुश हो जाते हैं कमल का नाम सुनकर। और कमल का उपमा भी देते हैं, जैसे कोई नायिका का अगर वर्णन करना है तो कवि क्या कहते हैं कि कोई भी नायिका का नाम लेकर कहते हैं कि उसकी ओठ जो है क्या है, कमल जैसी है, कमल की पंखुड़ी जैसी। कमल पिंक कलर का होता है और उसकी ओठ जो है पिंक कलर की होती है। तो लेखक लोग कवि लोग क्या करते हैं, उपमा देते हैं पंकज का। तो मतलब कह रहे हैं कि देखिए इनकी मानसिकता भी कैसी है, पंख से नफरत करने लगे और पंकज का नाम उसमें ज जोड़ दिए तो पंकज हो गया। और यह सुनकर क्या हुआ, काफ़ी वो लोग खुश हो जाते हैं, झूमने लगते हैं और बहुत सारे जो है नायिका के बारे में या किसी के बारे में जो है उपमा देने लगते हैं। और कमल का नाम सुनकर वे लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं। अब आगे कह रहे हैं लेखक कि मल, मल किसको बोलते हैं, मल विष्ठा को बोलते हैं। विष्ठा मतलब गंदगी जो होता है, तो क्या बोलते हैं, मल बिल्कुल मलिन माना जाता है। अगर किसी के सामने मल बोले तो लोग को बहुत ही गुस्सा आएगा और उसको लोग गलत समझते हैं। किंतु कमल शब्द सुनते ही चित्त में प्रसन्नता आह्लादकत्व फूट पड़ते हैं। और क्या होता है, म से पहले क लगा देते हैं तो क्या हो जाता है, कमल। कमल मतलब भी होता है लोटस। तो कहते हैं कि देखो शब्द का कितना खेला होता है, इसमें अगर क लगा दिए तो क्या हो गया, कमल हो गया। और कमल शब्द जब सुनते हैं कवि लोग तो झूमने लगते हैं और काफ़ी प्रसन्नता उनके मन में आ जाती है। कवियों की ऐसी युक्ति शून्य वृत्ति, मतलब कह रहे हैं कि ऐसी युक्ति शून्य मतलब कभी भी जो है गहराई में सोच नहीं पा रहे हैं कि उनकी भी मतलब युक्ति शून्य हो गया, मतलब उनका हृदय जो है ऐसा लग रहा है कि शून्य हो गया है, खाली है, मानसिकता कुछ समझ नहीं पा रहे हैं कि उनके सामने हम रखें तो वे कहेंगे, बोल रहे हैं अगर हम लोग उनके सामने अगर सवाल रखें तो क्या बोलेंगे कि आप वासुदेव की पूजा करते हैं इसलिए वसुदेव को तो नहीं पूजते। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर उनके सामने हम लोग यह कहेंगे कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं तो वे क्या कहेंगे, हम लोग को एक एग्जाम्पल देंगे कि देखिए आप लोग वासुदेव, वासुदेव श्री कृष्ण को बोलते हैं और वसुदेव कृष्ण के पिता को बोलते हैं। तो कवि के सामने अगर हम लोग कह रहे कहेंगे कि आप लोग इस तरह की बातों को लेकर क्यों चलते हैं, तो क्या बोलेंगे कि देखिए वासुदेव की पूजा सभी लोग करते हैं लेकिन वसुदेव को तो नहीं पूजते, मतलब उनके पिता जो हैं उनकी पूजा तो लोग नहीं करते हैं, ऐसा उपमा देंगे। मतलब आगे बात को मिलाने का कोशिश यह किए हैं कि पंक शब्द, पंक शब्द जब हम लोग बोलते हैं, पंक मतलब कीचड़ होता है, मल मतलब विष्ठा होता है, गंदगी होता है। तो अगर हम लोग यह कहेंगे कि आप गहराई में क्यों नहीं सोचते हैं, तो वे हम लोगों को क्या उल्टा समझाएंगे कि आप लोग जो है वासुदेव की पूजा करते हैं, पर वसुदेव वसुदेव को तो नहीं पूजते, मतलब उनके पिता कृष्ण के पिता जो हैं उनकी पूजा तो नहीं करते हैं। और आगे और एग्जाम्पल क्या देंगे, हीरे का भारी मूल्य देते हैं।
किंतु कोयले या पत्थर का नहीं देते। मतलब हीरा जो होता है कहाँ मिलता है? कोयला के खदानों में से ही हीरा प्राप्त होता है। तो बोल रहे हैं कि लोग कोयला का तो मूल्य देते हैं, कोयला तो का ये सॉरी हीरा तो काफ़ी कीमती होता है, उसको तो लोग मूल्य देकर खरीद लेते हैं, पैसे देकर खरीद लेते हैं, लेकिन जो कोयला में से हीरा को निकाला जाता है उस कोयला को लोग क्या करता है? अपमान करता है। कोयला को लोग जो है कोयला के ऊपर किसी की दृष्टि नहीं जाती है, उसको हे समझता है लोग कि अरे कोयला है मतलब। लेकिन लेखक का कहना यही है कि गहराई में सोचना चाहिए, कोई भी बात को गहराई में सोचना चाहिए। हर चीज़ की जो है उपयोगिता है और हर चीज़ का महत्व होता है। अगर कोयला है, कोयला के खदानों से अगर हीरा मिल रहा है तो उसमें भी उसकी उपयोगिता है, तो उसका भी कुछ महत्व होता है। इसी तरह बोल रहे हैं कि मोती को कंठ में बांध कर फिरते हैं, किंतु उसकी मातोश्री को गले नहीं बांधते। और क्या होता है, आगे बोल रहे हैं कि उनकी मातोश्री कौन है? सीप। सीप में से मोती निकलता है। तो यहाँ लेखक क्या जो है कवि क्या कहेंगे कि देखो मोती को तो लोग कंठ में पहनता है, मतलब मोती बहुत सुंदर होता है, मूल्यवान होता है, तो क्या करता है लोग गले में पहनता है। लेकिन जो सीप होता है, जो सीप से मोती बनता है, सीप से जो मोती बनता है, तो सीप पर किसी का ध्यान ही नहीं रहता है। तो यहाँ पर लेखक बताने का कोशिश किए हैं कि हर चीज़ का जीवन में महत्व है। तो लेखक आगे कह रहे हैं कि कम से कम इस विषय पर कवियों से तो चर्चा करना न करना ही उत्तम है। आगे लेखक कह रहे हैं कि इन कवियों से बात नहीं करना ही बेहतर है, क्योंकि ये, ये कवि लोग क्या करते हैं, कई तरह के तर्क देकर हमें चुप करा देते हैं। मतलब लेखक इस पाठ के माध्यम से यह बताना चाह रहे हैं कि जीवन में जितना भी चीज़ है, पृथ्वी पर जो भी है, ईश्वर ने हमें यहाँ पर चीज़ दिया है, जैसे हवा, पानी, धूल, मिट्टी, जो भी है, तो हर चीज़ का कुछ न कुछ महत्व है। तो हमें उस महत्व को स्वीकार करना चाहिए, उसकी गहराई में जाना चाहिए और कोई भी चीज़ को जो है हम लोगों को हे दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। हर चीज़ की कुछ न कुछ उपयोगिता होती है। जैसे कीचड़ है, कीचड़ से धान की पैदावार होती है और धान से क्या होता है, चावल बनता है और चावल से जो है हम लोगों का भरण पोषण होता है। तो क्या होता है, कीचड़ भी मूल्यवान ही हो गया एक तरह से। तो कितने लोग जो कीचड़ का तिरस्कार करते हैं, तो बोल रहे हैं कि उसका तिरस्कार नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ की कुछ न कुछ उपयोगिता है। तो आशा है आप लोगों को यह पाठ समझ में आ गया होगा और अगर अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। और यह पाठ आपको कैसा लगा कमेंट्स कीजिएगा। धन्यवाद।